सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए आप। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Chapter 1 की poetry section के बारे में, जिसका पहला नाम है the dust of snow. तो जैसा कि हमें यहाँ पता चल रहा है the dust of snow, इसके राइटर कौन है? Robert Frost. तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही फेमस राइटर हैं। यहाँ पे बहुत ही ये फेमस क्या है, पोएट हैं। तो इनकी पोएम जितनी भी है उसे आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है, उसका नाम आप लोगों को याद रखना है, क्योंकि ऐसे आता है क्वेश्चन कि ये पैराग्राफ आ गया, पूछ दिया कि किस चैप्टर से लिया गया है, इसके राइटर कौन है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। चैप्टर नहीं पर राइटर का नाम जरूर पूछ देता है। तो अपनी कॉपी और पेन लेकर के तैयार हो जाइए। देखिए, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. तो जो हेमलॉक होता है ये एक क्या होता है, ये एक प्रकार का एक ऐसा पेड़ होता है। पहले मैं कुछ बता देता हूँ, उसके बाद बताऊंगा इसकी मतलब। तो जो हेमलॉक होता है वो एक ऐसा पेड़ होता है जो काफ़ी पॉइजन होता है, उसमें मतलब कि पॉइजन भरा होता है, जैसा कि आपकी एनसीईआरटी कहती है। लेकिन इसका एक और मतलब होता है, जब आप लोग इसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च करेंगे जैसा कि मैंने किया, तो आप लोग पता चलेगा शिव शंकर भगवान क्या खाते हैं, धतूर। तो उसी के पौधे को हम लोग हेमलॉक ट्री कहते हैं। तो the way a crow यानी कि क्रो मतलब कौवा, और कोई वर्ड में नहीं। हाँ, शुक मतलब आप लोग को पता है ना, अरे झड़झड़ाना है फिर हिलाना, आप लोग के बुक में भी दिया है। और कोई, और कोई नहीं। देखिए तो देखिए the way a crow shook down on me, तो वो तरीका जिस तरह से उस कौवे ने मेरे ऊपर हिलाया, क्या, the dust of snow यानी कि स्नो का डस्ट, जिस प्रकार से, अब देखिए अर्थ समझिए, जिस प्रकार से जो धूल होती है उसमें छोटे-छोटे कण होते हैं, उसी प्रकार से जो स्नो होती है उसकी भी छोटे-छोटे कण होंगे। तो उसी तरीके से जो कौवा है, यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि कौवे ने धतूरे के पेड़ पर से, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि हेमलॉक के ट्री पर से, इनके ऊपर, किनके ऊपर, पोएट के ऊपर स्नो की बौछार आप लोग कह सकते हैं करते हैं। मतलब कि ये मान लीजिए पोएट है, ठीक, अब इधर से एक कौवा आया और इनके ऊपर बर्फ की थोड़ी-थोड़ी डस्ट छिड़क गया, ठीक। Has given my heart a change of mood and saved some part of the day I rued. Rued मतलब मैं आप लोग बता देता हूँ होता है ख़राब, और, और कुछ बताएं लायक नहीं, मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा। कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट में पूछ लीजिएगा। देखिए, हैज़ गिवन my heart, उसने मेरे हार्ट को दे दिया। अभी मैं इसका एक और मतलब समझाऊंगा, हर चीज़ का दो मतलब होता है। अ चेंज ऑफ मूड, उसने मेरे हार्ट को यानी मेरे दिल को और मेरे मूड को एकदम से बदल दिया। And saved some part of day I have rued, यानी कि मेरे दिन का जो भी ख़राब हिस्सा था, यानी कि मान लीजिए कि कोई ऐसा पार्ट नहीं होता कि हमारे जो ख़राब हो जाता है। मान लीजिए कि मैं आज अपने दिन में दिन भर मोबाइल देखा तो ये मेरा दिन क्या हो गया, ख़राब हो गया। अब मैंने आज अपने दिन भर में दिन भर पढ़ाई की तो ये मेरा दिन क्या हो गया, यूज़फुल हो गया। तो उसी तरह से पोएट यहाँ पे कहते हैं कि उसने इनके मूड को बदल दिया है और इनकी मतलब कि जो दिन का एक हिस्सा है उसे क्या कर लिया, सेव कर लिया है, उसे बचा लिया है जो कि ख़राब हो चुका था, जिसके बारे में ये पहले ही प्रायश्चित कर चुके थे, यानी कि जिसके बारे में ये नहीं होता है अरे यार आज मैं दिन भर खाली मोबाइल ही देखा, आज मैं पढ़ा नहीं, आज मेरा दिन बेकार चल गया। तो ये वाली जो फीलिंग होती है इसे इन्होंने ये कहते हैं, पोएट कहते हैं कि इसे उस कौवे ने क्या कर लिया है, यहाँ पे बचा लिया है। तो कुल मिला जुला कर अब मैं एक बार और बता देता हूँ, ये जो हमारी पोयम है the dust of snow में बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे हमसे पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट बताते हैं कि किस प्रकार से एक कौवा जो कि उनके ऊपर आके बर्फ़ का छिड़काव कर देता है, वो उनके मूड को क्या कर देता है, चेंज कर देता है और उनके हार्ट को भी बहुत ही अच्छी तरीके से चेंज कर देता है और उनके दिन का कुछ पार्ट सेव कर लेता है। क्यों? क्योंकि अब देखिए, मान लीजिए आपका मूड ख़राब है, यार आज मैं नहीं पढ़ूंगा, अब वहीं पे कोई आपने गाना वगैरह सुन लिया, मूड फ्रेश हो गया, हाँ अब मैं पढ़ूंगा, तो आ, उसने आपके दिन को बचा लिया कि नहीं? अब उस गाने ने आपको दिन को बचा लिया कि नहीं? तो फीलिंग समझ रहे हैं? तो ये मत समझिए दो पैराग्राफ है बहुत कम इसका मीनिंग, इसकी मीनिंग बहुत है, इसीलिए तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट फेमस हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो अगली पोएम है फायर एंड आइस, इसे हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों ना, और रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, चैनल पर जरूर विजिट कीजिए अगले वीडियो को देखने के लिए fire and ice. So thank you, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।